इसना चुडिया पादक, इसना चुडिया ओपादक, इसना चुडिया ओपादक, सिच्छा का अधिकार अधनियम 2009 के तहट प्रावधान है की परतेग प्रात्मी गुद्याले में 30 बच्चों पर एक अध्यापक होना चाहिए, मगर सिधात नगर जनपत के भान पूरानी आप किया कितने टीचर हैं? और आप लोग को कैसे पढ़ाते हैं? संख्या बच्चों का ज्यादा है, तो कैसे पढ़ाते हैं? टीचर कमना है, इसलिए हैं सामान में तोर पे जो मुख समस्या है हमारे यहां वो यह है कि सिच्छकों की कमी. टोटल कितने बच्चे हैं आपके मेरी हाँ टोटल 302 बच्चे हैं और कितने टीचर्स हैं आपके? टीचर मानक के आधार पर तो आप जानती है कि 30 के ऊपर एक अध्यापक होते हैं बट अब मानक के आधार पर तो हमारे यहां सिच्छकों की बहुत बड़ी कमी है और कमी होने के नाते सिच्छन विवस्था प्रभावित होती है और मेरा तो पूरा टार्गेट यह है कि आधर्स विद्याले की अस्थापना करना लेकिन अब मजबूरी है कि एक क्लास को दो क्लास को एक क्लास में मिक्स करना पड़ता है इसे अब उनका जो सलेबस कच्छा-चार का कुछ अलगे तो पांच का अलग ह फिर भी मिक्स अब करके उनको पढ़ाना पड़ता है तो आप लोग क्या चाहते हैं कि मेरा तो यही जो है सुझाओ है कि आप ऐसा प्रयास करें जिसे मारे विद्यले में सिच्छों की संख्या बढ़ सकते हैं तो क्या यह यह आप लोग पाठव करने में बच्चों के लिए बहुत बाधाय आती है पूरा कुर्स पूरे ने उपा रहा है, बच्चों को यह ऐसा है, हम क्यों पार्ट फरना पड़ता है, कि जो सभी बच्चों के लिए उप्योगी हो, और कुछे उसमें से पार्ट छूड जाते हैं बच्चों का, इसलिए हम लोग बड़ी समस्या होती है, अगर यहां सिच्छ जाए दूर हो सके, वीडियो देखने वाले आप सभी दसकों से मेरा अपील है, कि आप सिद्धाद नगर जनपत के बियस्से का मुबाइल नंबर है, चवरान वितिर्पन डबल जीर, एक तारिस अकरिस पर काल कर दबाव बनाए, ताकि इस विद्याले में अध्यापकों की न्यूकती हो सके, मैं ब्रमजीत सिद्धाद नगर उत्तर परदेश इंडिया नहाट के लिए,